आइए अब जानते हैं ठोसों में विभिन्न प्रकार के निविड संकुलन को। विभिन्न प्रकार के क्रिस्टल जालकों में उनके अवयवी कण यानी कि परमाणु, अणु अथवा आयन एक निश्चित क्रम में व्यवस्थित रहते हैं। उनकी इस व्यवस्था को पैकिंग कहा जाता है या हम उसे निविड संकुलन कहते हैं। इस प्रकार का जो संकुलन है वो एक विमी भी हो सकता है, द्विविमी भी हो सकता है और त्रिविमी भी हो सकता है। सबसे पहले हम जानते हैं एक विमीय निविड संकुलन, close packing in one dimension को। इसमें यदि हम गोलों या परमाणुओं को एक ही दिशा में एक के बाद एक क्रम से रखते चले जाएं तो एक ही दिशा में इस प्रकार का जो संकुलन हमें प्राप्त होगा उसे एक विमीय संकुलन कहा जाता है। इस प्रकार के संकुलन में आप देखेंगे कि प्रत्येक एक गोला दो गोलों के संपर्क में होता है और इस तरह से प्रत्येक गोले या परमाणु का कोऑर्डिनेशन नंबर उपसहसंयोजन संख्या दो होती है। उपसहसंयोजन संख्या वह होती है बच्चों कि किसी भी क्रिस्टल जालक में कोई परमाणु अपने निकटवर्ती जितने परमाणुओं से घिरा हुआ होता है या बंध के द्वारा बंधा हुआ होता है, उसे हम उस परमाणु की उपसहसंयोजन संख्या कोऑर्डिनेशन नंबर कहते हैं। अलग-अलग प्रकार की निविड संकुलन या क्लोज पैकिंग में हमें प्रत्येक परमाणु की कोऑर्डिनेशन नंबर भी भिन्न-भिन्न होती है। अब हम देखते हैं द्विविमीय निविड संकुलन। जब हम द्विविमीय संकुलन करते हैं उस समय सबसे पहले हम गोलों को एक ही क्रम में, एक विमीय संकुलन की तरह एक क्रम में व्यवस्थित करते हैं। उसके बाद जब हम दूसरी लेयर लगाएंगे, दूसरी लाइन जब हम लगाते हैं तो वहां पर हमारे पास दो संभावनाएं हो सकती हैं। एक तो ये कि हम द्वितीय लाइन के गोलों को प्रथम लाइन के गोले के ठीक नीचे रखते चले जाएं और इस प्रकार से जब जो संकुलन हमें प्राप्त होगा उसे हम वर्ग निविड संकुलन कहते हैं, स्क्वायर क्लोज पैकिंग कहा जाता है। इस अवस्था में आप देखेंगे कि प्रत्येक गोला चार अन्य गोलों के संपर्क में होता है और इस तरह से गोले की या परमाणु की कोऑर्डिनेशन नंबर चार होती है। दूसरे प्रकार का यदि हम देखें, प्रथम लाइन के बाद दूसरी लाइन को यदि हम उसके ठीक नीचे न रखकर दो गोलों के बीच में रखते चले जाएं तो इस प्रकार हमें दूसरे प्रकार का संकुलन प्राप्त होगा, जिसे षटकोणीय निविड संकुलन हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग कहते हैं।
इस प्रकार के पैकिंग में आप देखेंगे कि प्रत्येक एक गोला यहाँ पर यदि इसको मिलाते चले जाएं इन रेखाओं को, आप देखेंगे कि एक हेक्सागोन षटकोण हमें प्राप्त होता है और प्रत्येक गोला छह अन्य गोलों के संपर्क में होता है। और इस प्रकार के संकुलन में परमाणु की कोऑर्डिनेशन नंबर छः होती है। आइए अब देखते हैं त्रिविमीय निविड संकुलन, close packing in three dimension. त्रिविम में क्लोज पैकिंग करते समय हमारे पास दो संभावनाएं होती हैं। द्विविमीय संकुलन में हमें दो संरचनाएं मिली, वर्ग निविड संकुलन और षटकोणीय निविड संकुलन। यदि हम वर्ग निविड संकुलन की परतों को लेकर त्रिविम संकुलन का निर्माण करें तो वहां पर भी हमें दो संभावनाएं मिलती हैं। पहली संभावना होगी यदि हम द्वितीय द्विविमीय निविड संकुलन की परतों के ठीक ऊपर दूसरी परत को बिछा दें तो ऐसे स्थिति में नीचे वाले प्रत्येक गोले के ऊपर दूसरी परत के गोले होंगे और इस प्रकार का जो त्रिविमीय संकुलन हमें प्राप्त होगा उसे कहा जाता है सरल घनीय संकुलन। इस प्रकार की जो व्यवस्था हमें मिलेगी वो मिलेगी सरल घनीय। इस प्रकार को ए ए संरचना भी कह सकते हैं। इस प्रकार का यहाँ पर जो कोऑर्डिनेशन नंबर होगा वो प्रत्येक परमाणु का वो छः होता है और इस प्रकार का जो उदाहरण है हमें सीजियम क्लोराइड में देखने को मिलता है। साथ ही साथ यदि हम इसमें कुल कणों की संख्या की गणना करें तो कुल कणों की संख्या एक प्राप्त होती है और साथ ही साथ यदि हम इसकी पैकिंग क्षमता को जानें तो पैकिंग क्षमता इसकी 52.8 परसेंट होती है। दूसरे प्रकार की पैकिंग में यदि हम वर्गाकार निविड वर्ग निविड संकुलन के प्रथम परत के ऊपर द्वितीय परत को न रखकर प्रथम परत के जो डिप्रेशंस हैं या अवनमन हैं उन पर यदि हम द्वितीय परत के गोलों को जमाते जाएं तो हमें एक दूसरे प्रकार की त्रिविम संकुलन प्राप्त होगी। इस प्रकार का जो संकुलन होगा उसमें ए के बाद बी परत दूसरी होगी और उसके बाद जो तीसरी परत होगी वो बिल्कुल पहले वाले परत के जैसी होगी। इस प्रकार का जो संकुलन है हमें अंतः केंद्रीय घनी ठोसों में प्राप्त होता है और इस प्रकार के संकुलन में जो परमाणु की कोऑर्डिनेशन नंबर होती है वो आठ होती है।
लेकिन इस प्रकार का जो अंतःकेंद्रीय घनी प्रकार का जो संकुलन है, इसे क्लोज पैकिंग निविड़ संकुलन नहीं माना जाता है। इस प्रकार के संकुलन में का जो उदाहरण है हमें लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, रुबिडियम और सीजियम में देखने को मिलता है। साथ ही साथ इसमें जो बॉडी सेंटर्ड जो क्लोज पैकिंग है या सरल घनी अंतःकेंद्रीय घनी संकुलन है, उसमें हमने देखा था कि इसमें कणों की संख्या दो होती है। साथ ही साथ इसमें जो पैकिंग फ्रैक्शन है, है ना, जो संकुलन क्षमता होती है, इसकी सिक्सटी एट परसेंट तक होती है। अब हम देखते हैं त्रिविमीय संकुलन, जिसमें हम षट द्विविमीय संकुलन के षटकोणीय निविड़ संकुलन को आधार मानकर हम त्रिविमीय संकुलन का निर्माण करते हैं। इसमें भी हम देखेंगे कि जब हम द्विविमीय षटकोणीय संकुलन की पहली परत के ऊपर उसके दूसरी परत यदि हम बिछाते हैं, यदि उसकी अवनमनों पर, डिप्रेशंस पर दूसरी परत रखते चले जाएं, तो ये पहली परत ए होगी और दूसरी परत बी होगी। इसके बाद यहाँ पर हम संरचना ऊपर से देखें तो हमें दो प्रकार की संरचनाएं दिखाई देती हैं। एक संरचना वो होती है जिसमें कि नीचे के एक गोले के ऊपर तीन गोले यहाँ पर दिखाई देते हैं और इस प्रकार से एक जो संरचना बनती है उसके बीच के जो रिक्त स्थान होता है उसे हम कहते हैं चतुष्फलकीय रिक्ति। दूसरे प्रकार की संरचना में हम देखेंगे कि यहाँ पर नीचे के तीन गोलों के ठीक ऊपर तीन गोले यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं और इस प्रकार के, के बीच जो संरचना बनती है ये अष्टफल की संरचना है, जिसके मध्य में जो रिक्त स्थान होगा उसे हम अष्टफल की रिक्ति कहते हैं। तो ये पहली परत ए होगी, इसमें दूसरी परत बी होगी। इसके बाद जब हम तीसरी परत लगाएंगे तो वहां पर दो संभावनाएं होती हैं। एक संभावना होगी कि हम चतुष्फलकीय रिक्तियों का आच्छादन करें और दूसरी संभावना होगी कि हम अष्टफलकीय रिक्तियों का आच्छादन करें। यदि हम चतुष्फलकीय रिक्तियों का आच्छादन करते हुए तीसरी परत को बिछाएंगे तो यहाँ पर आप देखिए जो तीसरी परत होगी वो एक परत के बिल्कुल जैसी ही होगी और इस प्रकार से हम देखेंगे जो संरचना मिलेगी वो हमें ए बी ए बी प्रकार की संरचना मिलेगी।
इस प्रकार के जो संकुलन होता है उसे ए बी ए बी संकुलन कहा जाता है। साथ ही साथ इसका जो उदाहरण है वो है हमारा मैग्नीशियम, जिंक, साथ ही साथ ठोस हाइड्रोजन में इस प्रकार का संकुलन हमें देखने को मिलता है। साथ ही साथ इसमें कोऑर्डिनेशन नंबर यदि हम देखें तो एक परमाणु की उपसहसंयोजन संख्या कोऑर्डिनेशन नंबर 12 होती है तथा इसमें कुल कणों की संख्या 6 आती है। साथ ही इस प्रकार का संकुलन काफ़ी क्लोज होता है, इसमें कण काफ़ी पास-पास होते हैं और इसलिए इनका जो पैकिंग फ्रैक्शन होता है वो 74% सबसे अधिक होता है। इस प्रकार की जो व्यवस्था बनती है, ये जो निविड़ संकुलन होता है उसे हम हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग या एचसीपी संकुलन कहते हैं। दूसरी संभावना है कि ए और बी परत के बाद तीसरी परत में हम सभी अष्टफल की रिक्तियों का आच्छादन करें। अष्टफल की रिक्तियों का आच्छादन जब हम करते हैं तो जो तीसरी परत होगी वो ए और बी से बिल्कुल अलग होती है, अतः इसे हम सी परत का नाम देते हैं। और इस प्रकार का जो संरचना बनती है उसे हम A B C A B C संरचना कहते हैं। इस प्रकार का जो क्लोज पैकिंग है या निविड़ संकुलन है, हमें सीसीपी संरचना या फेस सेंटर्ड क्यूबिक फलक केंद्रीय घनी में देखने को मिलती है। साथ ही साथ यहाँ पर यदि हम कोऑर्डिनेशन देखें तो प्रत्येक परमाणु का कोऑर्डिनेशन नंबर यहाँ पर 12 होता है और साथ ही एक यूनिट सेल में कणों की संख्या होती है वो 6 होती है। यहाँ पर सीसीपी या एफसीसी संकुलन जो है उसमें भी जो कि पैकिंग फ्रैक्शन होता है वह 74% होता है। तो इस तरह से हमने देखा कि भिन्न-भिन्न प्रकार के क्रिस्टल जालकों में भिन्न-भिन्न प्रकार की पैकिंग पाई जाती है। आइए अब हम जानते हैं अंतराकाशीय रिक्तियों या इंटरस्टिशियल वॉइड्स के बारे में। यदि आप एक कार्टन लें और उसमें बॉल्स भरते चले जाएं तो आप पाएंगे कि जो घनाकार कार्टन है उसमें गोलाकार बॉल्स जब आप भरते हैं तो कभी भी आपका कार्टन पूरी तरह से शत प्रतिशत भरा हुआ नहीं होता है, उसमें कुछ ना कुछ रिक्त स्थान होता है। ठीक इसी प्रकार जब विभिन्न क्रिस्टल जालकों में परमाणु, अणुओं या आयनों की पैकिंग होती है, उनकी जो व्यवस्था होती है, क्योंकि उसमें परमाणुओं का आकार गोलाकार माना गया है, तो वहाँ पर कभी भी जो क्रिस्टल जालक का संपूर्ण 100% आयतन भरा हुआ नहीं होता है, वहाँ पर कुछ ना कुछ रिक्त स्थान पाया जाता है।
और इन रिक्त स्थानों को हम अंतराकाशी रिक्तियां या इंटरस्टिशियल वॉइड्स कहते हैं। ये एक विमी जो संकुलन हमने देखा उसमें किसी भी प्रकार की रिक्ति नहीं होती है, लेकिन जब हम द्विविमी या त्रिविमी संकुलन की बात करते हैं तो वहाँ पर हमें कई अलग-अलग आकार की रिक्तियां देखने को मिलती हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं द्विविमी संकुलन में रिक्तियां। द्विविमी संकुलन में जैसे कि आपने देखा कि दो प्रकार का संकुलन होता है, एक वर्ग निविड संकुलन और दूसरा षटकोणीय निविड संकुलन। जब हम वर्ग निविड संकुलन करते हैं तो वहां पर आप देखेंगे कि चार गोलों के बीच में एक वर्गाकार क्षेत्र रिक्त के रूप में प्राप्त होता है और इस प्रकार की जो रिक्ति होती है इसे हम वर्गाकार रिक्ति कहते हैं। और यहाँ पर देखेंगे कि ये जो रिक्त स्थान है वो चार गोलों से घिरा हुआ होता है, यानी कि रिक्ति का भी कोऑर्डिनेशन नंबर चार होता है। ठीक दूसरे प्रकार का जो द्वि-, द्विविमी निविड संकुलन हम देखते हैं वो होता है षटकोणीय निविड संकुलन। इस प्रकार के संकुलन में जैसा कि आप देख रहे हैं कि, अ, विभिन्न गोलों के बीच में तीन तीन गोलों के बीच में एक त्रिकोणीय स्थान रिक्त दिखाई देता है, यानी कि इस प्रकार की जो रिक्ति है उसकी संरचना त्रिकोणीय होती है, जिसे, अ, और इस प्रकार देखेंगे कि ये जो रिक्त स्थान है तीन गोलों के बीच का रिक्त स्थान होता है, यानी कि इस रिक्ति का कोऑर्डिनेशन नंबर तीन होता है। इसके बाद हम देखते हैं त्रिविमी निविड संकुलन में रिक्तियां। त्रिविमी निविड संकुलन क्लोज पैकिंग में आपने देखा कि हम तीन प्रकार का निविड संकुलन देखते हैं। एक तो है सरल घनी निविड संकुलन, दूसरा है H C P hexagonal, close packing और तीसरे प्रकार का जो है वो है सी सी पी या फेस सेंटर क्लोज पैकिंग। तो जो सरल घनी संकुलन है, क्लोज पैकिंग होती है, क्यूबिक क्लोज पैकिंग होती है, इस प्रकार के, अ, संरचना में, अ, जो, अ, आप देखेंगे कि जो वॉर्ड होती है वो क्यूब के शेप में होती है और क्यूब यानी कि आठ गोलों के बीच का जो रिक्त स्थान होता है वो क्यूब के आकार का होता है। और चूंकि रिक्त स्थान आठ गोलों के बीच से घिरा हुआ है तो इसका जो कोऑर्डिनेशन नंबर होता है वो यहाँ पर आठ होता है। इसके बाद हम देखते हैं, अ, एच सी पी या, अ, जो संरचना में रिक्तियां। और एच सी पी संरचना और एफ सी सी संरचना दोनों में ही हमने देखा कि दो प्रकार की रिक्तियां प्राप्त होती हैं, एक चतुष्फलकीय रिक्ति और दूसरी अष्टफलकीय रिक्ति।
चतुष्फल की रिक्ति में हमने देखा कि जब नीचे के एक प्लेन पर नीचे तीन गोले हों और एक चौथा जो गोला है वह इन तीन गोलों के बीच में इसके अवनमन पर रखा जाए तो इन चार गोलों को जब हम मिलाते हैं तो एक चतुष्फलक का निर्माण होता है और इस चतुष्फलक के बीच का जो रिक्त स्थान होता है वह चतुष्फल की आकृति का होता है, जिसे हम चतुष्फल की रिक्ति कहते हैं। और चूंकि यहाँ पर चार गोलों से रिक्ति घिरी हुई है इसलिए इसकी कोऑर्डिनेशन नंबर चार होती है। इसी तरह से दूसरी प्रकार की जो रिक्ति है अष्टफल की रिक्ति। यहाँ पर यदि हम देखें कि नीचे परत के तीन गोले यदि लें और ऐसे ही इन तीन गोलों को घुमाकर इसके ऊपर रख दिया जाए और सभी गोलों के केंद्र बिंदुओं को मिला आपस में मिला दिया जाए तो बीच में जो रिक्त स्थान बचता है वह अष्टफलक के आकार का होता है और इसीलिए इस प्रकार की रिक्ति को हम अष्टफलकीय रिक्ति कहते हैं। इस रिक्ति का जो कोऑर्डिनेशन नंबर होता है वो छः होता है, क्योंकि वो नीचे के तीन गोलों और ऊपर के तीन गोलों से घिरी हुई होती है। तो ये हैं इस अष्टफलकीय रिक्तियाँ।